आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे इंडिया में मिलने वाले दो बेस्ट वायरलेस पावर बैंक के बीच में, जो कि है सैमसंग का वायरलेस पावर बैंक और एम आई का वायरलेस पावर बैंक। दोनों के बीच में कंपेयर करेंगे और जानेंगे कौन सा पावर बैंक है बेस्ट। आप देख रहे हैं बेस्ट वाले, जहां मिलता है आपको शानदार कंपैरिजन, बेहतरीन रिव्यू। ऐसी वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दें, जो दोनों की हम प्राइस बताएंगे दोनों पावर बैंक की, वो चेंज हो सकती है, इसलिए इन दोनों के लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहां जाकर आप इनके प्राइस को चेक कर सकते हैं। बाय करना चाहें तो बाय भी कर सकते हैं। नंबर वन पर जो हमारा पावर बैंक है वो है सैमसंग का वायरलेस पावर बैंक। आप जानते हैं सैमसंग एक ब्रांडेड कंपनी है और इसको आप कई डिवाइसेस को इससे चार्ज कर सकते हैं वायरलेसली, और इसको बाय करने पर आपको ये ब्रांडेड वैल्यू देगा। नंबर टू पर जो हमारा पावर बैंक है वो है एम आई का पावर बैंक। काफ़ी बड़ी कंपनी है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स इसके मार्केट में अवेलेबल हैं और इसे भी आप लेना कंसीडर कर सकते हैं। अब देखते हैं इन दोनों के बीच में एक ओवरऑल कंपैरिजन और करते हैं इनके बीच में रिव्यू। तो नंबर वन पर जो हमारा पावर बैंक है वो है सैमसंग का पावर बैंक और नंबर टू पर हमारा एम आई का पावर बैंक। इनके कंपैरिजन में सबसे पहले आता है कि इनका बैटरी कैपेसिटी कितनी है। तो सैमसंग की कैपेसिटी दस हज़ार एम एच है और एम आई की कैपेसिटी भी दस हज़ार एम एच की है। इसका जो वेट है, वेट सैमसंग का जो वेट है वो थोड़ा ज़्यादा है एम आई के मुकाबले, टू थर्टी सिक्स ग्राम, और जबकि एम आई का जो वेट है वो टू थर्टी वन ग्राम है। कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है, लेकिन एम आई का कम है। बात करते हैं वारंटी की, तो सैमसंग में आपको एक साल की वारंटी मिलेगी, जबकि एम आई में आपको छः महीने की वारंटी मिलेगी। टाइप सी पोर्ट की बात कर लें तो सैमसंग में आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाएगा और एम आई में भी आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाएगा। बैटरी सेल की बात करें तो देखिए दो टाइप की बैटरी सेल आता है, एक लिथियम पॉलीमर और एक लिथियम आयन। तो लिथियम पॉलीमर बेस्ट है अगर आप दोनों में से लें, जबकि सैमसंग ने लिथियम आयन बैटरी सेल का इस्तेमाल किया है और एम आई ने लिथियम पॉलीमर का इस्तेमाल किया है। इन दोनों में से lithium polymer best type of cell battery cell है। अब बात करते हैं पोर्ट की, तो आपको जो सैमसंग है उसमें दो पोर्ट मिल रहे हैं, एक टाइप ए और टाइप सी, जबकि जो एम आई है उसमें भी आपको दो पोर्ट मिलेंगे, टाइप ए और टाइप सी। अब बात करते हैं प्राइस की, तो देखिए प्राइस जो है वो चेंज हो सकते हैं। सैमसंग का जो सैमसंग का जो प्राइस था वो थ्री फाइव हंड्रेड था, जो कि अब कम हो चुका होगा, यानी कि तीन हज़ार के आसपास का भी आपको पड़ सकता है। इसका लेटेस्ट प्राइस आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। जबकि एम आई का जो प्राइस है वो दो हज़ार पाँच सौ का है, वो भी चेंज हो सकता है। इन दोनों के प्राइस आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर सकते हैं, जो कि चेंज हो सकते हैं। आपको ये पावर बैंक कैसे लगे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए। बाय करना चाहें तो इन्हें आप बाय कर सकते हैं, कमेंट में लिखकर बताइए। और आपका कोई सवाल है तो वो भी आप पूछ सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सपोर्ट कीजिए। आपने हमें इतना वक्त दिया इसके लिए थैंक यू. ऐसे ही वीडियोस पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.